राधे राधे मित्रों, इस चैनल में आपका स्वागत है। मैं आज आपके लिए बहुत ही सुंदर कथा लाया हूँ। प्रयाग का रहस्य, एक अद्भुत तिलस्मी किंतु तार्किक एवं वैज्ञानिक कथा। प्रयाग वह स्थान है जहाँ पर ब्रह्मा जी ने अपनी मैथुन सृष्टि का प्रथम सोपान रखा। इस विकृति को देखते हुए पृथ्वी भविष्य में अपनी छाती पर होने वाले पाप, अत्याचार, हिंसा, धर्म पाखंड आदि को देखकर ब्रह्मा जी के आगे रोने विलाप करने लगी। ब्रह्मा जी पृथ्वी के करुण क्रंदन से द्रवित होकर यहाँ पर एक बहुत बड़ा यज्ञ किया। इस यज्ञ में वह स्वयं पुरोहित भगवान विष्णु यजमान भगवान शिव यज्ञ के देवता बने। इतना बड़ा यज्ञ हुआ कि उसके आठ मात्र से त्रिलोक का समस्त पाप विध्वंस के कगार पर पहुँच गया। तब अंत में तीनों देवताओं ने अपनी शक्ति पुंज के द्वारा पृथ्वी के पाप बोझ को हल्का करने के लिए एक वृक्ष उत्पन्न किया। एक बरगद बरगद का वृक्ष था। दोनों देवताओं ने पृथ्वी से कहा कि यह वृक्ष तुम्हारे ऊपर होने वाले समस्त पापों का क्षय करता रहेगा। इस परम पवित्र वृक्ष के पापहारी प्रभाव से ब्रह्मा जी को उनके मैथुनी सृष्टि करने से लगे पाप का चतुर्थांश तत्काल समाप्त हो गया। ब्रह्मा जी अचंभित होकर रह गए। क्योंकि ब्रह्मा जी ने इतना बड़ा यज्ञ यहाँ करवाया, इसलिए इसका नाम प्रयाग पड़ गया। प्र का अर्थ होता है बहुत बड़ा तथा याग का अर्थ होता है यज्ञ। प्रकृष्टो यज्ञो अबुद्ध ददेव प्रयाग। इस प्रकार इसका नाम प्रयाग पड़ा और इस प्रकार अंत में भी फिर ब्रह्मा जी ईश्वर की इच्छा सर्वोपरि मानकर अपने लोक चले गए। इस देवभूमि का प्राचीन नाम प्रयागी था। जब मुस्लिम शासक अकबर यहाँ आया तो इस वृक्ष के प्रभाव के परिणाम स्वरूप उसे हिंदू धर्म में कुछ आस्था उत्पन्न हुई। उसने हिंदू रानी एवं राजा मान सिंह की बहन योद्धाबाई से विवाह किया। तथा इस वृक्ष के पास ही अपना किला बनवाकर अपनी सेना के साथ यह रहने लगा। उसने हिंदू एवं मुस्लिम दोनों धर्मों को मिलाकर एक नया धर्म चलाया, जिसका नाम उसने दीन इलाही रखा। इस प्रकार इलाही जहाँ पर आबाद हुआ, वह इलाहाबाद हुआ। स्वर्गलोक से अपनी थोड़ी सी चूक के कारण जब गंगा जी को धरती पर आना हुआ तो उसने भगवान से यह प्रार्थना की कि हे प्रभु, आपकी आज्ञा शिरोधार्य करके मैं धरती पर जा रही हूँ, किंतु क्या मुझे वहाँ पर कोई सहारा देने वाला नहीं होगा? भगवान ने बताया कि पृथ्वी पर एक बरगद का वृक्ष है, तुम उसके पास से होकर गुजरोगी, उसके स्पर्श से तुम जितने प्राणियों के पाप धोकर उब जाओगी, यह वृक्ष तुम्हारे उस पाप को दूर करेगा।
गंगा जी प्रसन्न मन से पृथ्वी पर आई तथा वही गंगा जी इस परम पावन बरगद के वृक्ष के पास से होकर गुजरती है। भगवान सूर्य देव की दो पत्नियाँ थी, एक का नाम संज्ञा तथा दूसरे का नाम छाया था। संज्ञा जब सूर्यदेव के साथ रहते हुए उनकी गर्मी नहीं बर्दाश्त कर सकी तो उन्होंने अपनी ही तरफ़ की एक छाया के रूप में एक और एक औरत निर्माण किया। तब उसे भगवान सूर्य के पास छोड़कर अपने मायके चले गई। सूर्यदेव उसे ही अपनी पत्नी मानकर एवं जानकर उसके साथ रहने लगे। संज्ञा के गर्भ से दो जुड़वा बच्चे जन्म लिए। उसने लड़के का नाम यम तथा लड़की का नाम यमी पड़ा। यम यमराज हुए तथा यमी यमुना हुई। सूर्य की दूसरी पत्नी छाया के गर्भ से शनिदेव का जन्म हुआ। जब यमुना भी अपनी किसी भूल के कारण, भूल के परिणाम स्वरूप धरती पर आने लगी तो उसने अपने उद्धार का मार्ग भगवान से पूछा। भगवान ने बताया कि धरती पर देव नदी गंगा में मिलते ही तुम पतित पावन बन जाओगी। किंतु गंगा जी ने काली कलूटी यमुना को अपने मिलाने से मना कर दिया था। उधर भगवान श्री कृष्ण मथुरा में अपने साथी ग्वाल बालों के साथ यमुना किनारे गेंद खेलते हुए अपनी गेंद को यमुना में फेंक दिए। यमुना में कालिया नाग रहता था। भगवान गेंद लाने के लिए यमुना में कूद पड़े। कालिया नाग ने उन्हें पकड़ लिया। भगवान ने उसे यमुना में दबा दिया। उसका पूरा विष यमुना में फैल गया और यमुना और ज़्यादा विषाक्त एवं काली नीली हो गई। गंगा जी ने इनकार को सुन यमुना बहुत निराश एवं दुखी हुई। गंगा जी के इनकार से उत्पन्न हुई अपनी पुत्र की व्यथा से भगवान सूर्य भी बहुत दुखी एवं क्रोधित हुए। उन्होंने कहा कि हे गंगे, जिस घमंड एवं अमर से परिपूर्ण होकर तुम अपने आगे किसी को कुछ नहीं समझ रही हो, वह घमंड तेरा चूर चूर होगा। तुम केवल पाप धोने वाले ही नहीं, बल्कि पृथ्वी पर मलमूत्र, मुर्दा एवं गंदगी भी धोने वाली होगी। गंगा जी इस शाप से काँप गई। वह रोने गिड़गिड़ाने लगी। भगवान विष्णु ने गंगा को आश्वासन देते हुए कहा कि सूर्यदेव का दिया गया शाप मैं तो मिटा तो नहीं सकता, किंतु इतना अवश्य वरदान दे रहा हूँ कि धरती पर चाहे कितना ही बड़ा यज्ञ या पूजा पाठ क्यों न हो, बिना तुम्हारे जल के वह पूर्ण नहीं हो सकता। यमुना को कहा कि हे यमुना, तुम प्रयाग स्थित वटवृक्ष के नीचे से होकर गुजरोगी, तुम्हारा जल उसके पत्तों को स्पर्श करते ही निर्मल एवं पाप विनाशक हो जाएगा। गंगा जी भी प्रसन्न हो गई। उन्होंने कहा कि अब यमुना को अपने इसमें मिलाने से मेरी भी महत्ता बढ़ जाएगी। जब सरस्वती को पता चला कि ऐसा वृक्ष प्रयाग में स्थित है तो वह भी ब्रह्मा जी से अनुमति लेकर स्वर्ण भूमि छोड़कर आकर प्रयाग में इन दोनों नदियों में शामिल हो गई।
सरस्वती पूर्व काल में स्वर्ण भूमि हुआ करती थी। स्वर्ण भूमि के बाद में नाम स्वर्णराष्ट्र पड़ा। धीरे धीरे कालांतर में यह सौराष्ट्र हो गया, किंतु सौराष्ट्र प्राचीन काल में पूरा मारवाड़ भी अपने अंदर समेटे हुए था। सरस्वती यहाँ पर बड़े ही प्रेम से रहती थी। सोने चांदी से नित्य इनकी पूजा अर्चना होती थी। धीरे धीरे चूंकि इस प्रदेश से सटा हुआ यवन प्रदेश खाड़ी देश भी था, अतः यहाँ के लोग यवन याचार विचार के मानने वाले होने लगे। सरस्वती इससे ज्यादा दुखी थी। इधर इनको मौका मिल गया और उन्होंने ब्रह्मा जी से अनुमति लेकर मारवाड़ एवं सौराष्ट्र छोड़कर प्रयाग में आकर बस गई। और तब से सरस्वती के वहां से चले आने के बाद वहां के लोगों में बुद्धि एवं ज्ञान का क्षय होने लगा। तब पूरी भूमि ही मरुभूमि में परिणत हो गई और आज राजस्थान के नाम से प्रसिद्ध है। इसकी कथा भागवत पुराण में बड़े विस्तार से बताई गई है। आज पुरातत्व विभाग ने अपनी खुदाई एवं खोज से इस बात को सत्य प्रमाणित कर मान रहा है। भगवान राम को जब त्रेता युग में अपनी माता कैकेयी के शाप से वनवास हुआ तो उनके कुल पुरुष भगवान सूर्य बड़े ही दुखी हुए, क्योंकि भगवान राम सूर्यवंशी थे। उन्होंने हनुमान जी को आदेश दिया कि वनवास के दौरान राम को होने वाली कठिनाइयों में सहायता करोगे। क्योंकि हनुमान ने भगवान सूर्य से ही शिक्षा दीक्षा ग्रहण की थी, अतः अपने गुरु का आदेश मानकर वह प्रयाग में संगम के तट पर आकर उनका इंतजार करने लगे। कारण यह था कि वह किसी स्त्री को लांघ नहीं सकते थे। यदि कभी मौका मिला तो इसी गंगा, यमुना एवं सरस्वती तीनों नदियां ही थी, इसलिए उन्होंने इस लांघते हुए वह संगम के परम पावन तट पर भगवान राम की प्रतीक्षा करने लगे। इलाहाबाद अर्थात प्रयाग के दक्षिणी तट पर आज एक झूंसी स्थान है। इसका प्राचीन नाम पुरूरवा नगर है। कालांतर में इसका नाम उल्टा प्रदेश पड़ गया, फिर बिगड़ते बिगड़ते झूंसी हो गया। उल्टा प्रदेश इसलिए पड़ा, कारण यह था कि यहाँ भगवान शिव माता पार्वती के साथ एकांतवास करते थे तथा यहाँ के लिए यह शाप था कि जो व्यक्ति इस जंगल में प्रवेश करेगा वह औरत बन जाएगा। पहले ये पूरा स्थान जंगल ही था। इस उल्टी प्रवृत्ति के कारण ही इस राज्य का नाम उल्टा प्रदेश पड़ा। यहाँ के महल की छत नीचे बनी है जो आज भी है तथा लोग इसे देखने आते रहते हैं। इसकी खिड़कियां ऊपर तथा रोशनदान नीचे बने हैं, यानी कि सब कुछ उल्टा है। इसी स्थान से इस कहावत से जन्म इस कहावत ने जन्म लिया, अंधेर नगरी चौपट राजा, टके शेर भाजी टके शेर खाजा। जब भगवान राम अयोध्या से चले तो उनको इस झूंसी या उल्टा प्रदेश से होकर ही गुजरना पड़ता था तथा भगवान शिव की महिमा कारण इनको भी स्त्री बनना पड़ता, इसलिए उन्होंने रास्ता ही बदल दिया।
एक और भी कारण भगवान राम के रास्ता बदलने पड़ा। यदि वो सीधे गंगा को पार करते तो यहाँ पर प्रतीक्षा करते हनुमान सीधे उनको लेकर दंडकारण्य उड़ जाते तथा बीच रास्ते में का अहिल्या उद्धार, सबरी उद्धार तथा तड़का सार आदि कार्य छूट जाते। यही सोचकर भगवान राम ने रास्ता बदलते हुए श्रृंगवेरपुर से गंगा जी को पार किए। श्री भगवान राम को साफ़ था कि वनवास के दौरान किसी गाँव में प्रवेश नहीं करेंगे। तापस वेश विशेष उदासु, चौदह वर्ष राम वनवासु। तथा तपस्वी की वेशभूषा होगी तथा विशेष उदासी का भाव होगा। विशेष उदासी का तात्पर्य यही था कि वह किसी भी आबादी वाले गाँव प्रवेश नहीं करेंगे। इस बात को प्रयाग में तपस्यारत महर्षि भारद्वाज भली भांति जानते थे। वह भगवान राम की आगवानी करते करने पहले ही श्रृंगवेरपुर पहुँच गए। भगवान राम ने पूछा कि हे महर्षि, मैं रात को कहाँ विश्राम करूँ? महर्षि ने बताया कि एक वटवृक्ष है, हम चलकर उससे पूछते हैं कि वह अपनी छाया में ठहरने की अनुमति देगा या नहीं। कारण यह है कि तुम्हारी माता कैकेयी के भय से कोई भी अपने यहाँ तुमको ठहरने की अनुमति नहीं देगा। सबको यह भय है कि कहीं अगर वह तुमको ठहरा लिया तो कैकेयी को पता चल गया कि वह राजा दशरथ से कहकर मारवा डालेगी। इस प्रकार भगवान राम को लेकर महर्षि भारद्वाज उस वटवृक्ष के पास पहुँचे। भगवान राम ने उनसे पूछा कि क्या वह अपनी छाया में रात बिताने की अनुमति देंगे? वटवृक्ष ने पूछा कि मेरी छाया में दिन रात पता नहीं कितने लोग आते हैं और रात्रि विश्राम करते हैं, पर कोई भी मुझसे अनुमति नहीं माँगता। क्या कारण है कि आप मुझसे ये बात पूछ रहे हैं? महर्षि ने पूरी बात बताई। वटवृक्ष ने कहा कि हे ऋषिवर, यदि किसी दुख में सहायता करना पाप है, किसी कष्ट में भाग लेकर उससे दुख को कम करना अपराध है, तो मैं ये पाप और अपराध करने के लिए तैयार हूँ। आप निश्चिंत होकर यहाँ विश्राम कर सकते हैं और जब तक इच्छा हो रह सकते हैं। यह बात सुनकर भगवान राम बोले, हे वटवृक्ष, ऐसी सोच तो किसी मनुष्य देवता में बड़ी कठिनाई से मिलती है। आप वृक्ष होकर यदि इतनी महान सोच रखते हैं तो आप आज से वटवृक्ष नहीं बल्कि अक्षयवट हो जाओ। जो भी तुम्हारी छाया में क्षण मात्र भी समय बिताएगा उसे अक्षय पुण्य फल प्राप्त होगा। और तब से यह वृक्ष पुराण एवं जग प्रसिद्ध अक्षय वट के नाम से प्रसिद्ध होकर आज भी संगम के परवान परम पावन तट पर स्थित है। औरंगज़ेब ने इसे नष्ट करने की बहुत कोशिश की, इसे खुदवाया, जलवाया, की जड़ों में तेजाब तक डलवाया, किंतु वर प्राप्त यह अक्षय वट आज भी विराजमान है। आज भी औरंगज़ेब के द्वारा चलाने के चिन्ह देखे जा सकते हैं। चीनी यात्री हेन सांग ने इसकी विचित्रता से प्रभावित होकर अपने संस्मरण में इसका उल्लेख किया है। सनद रहे, हेन सांग हिंदू नहीं बल्कि बौद्ध धर्म मान, मानने वाला था, फिर भी उसने इसकी विचित्रता अपनी आँखों में देखी थी।
जब राखाल दास बनर्जी भारतीय पुरातत्व विभाग के निदेशक हुए तो उन्होंने इसका रहस्य को जानने की कोशिश की। इसका रासायनिक उम्र निकलवाया, तब पता चला कि इस वृक्ष की आयु कम से कम तीन हजार दो सौ पचास वर्ष ईसा पूर्व है। इसके पहले कितना पुराना है कहा नहीं जा सकता। तो यदि हम इनकी मानते तो आज ये वृक्ष लगभग छह छह हजार वर्ष तो पुराना ही हो ही गया। इसके बाद वैज्ञानिकों ने इसके अक्षय अजर अमर होने के पीछे कारणों को पता लगना शुरू किया। तो अपनी आधी अधूरी खोज से उन्हें मात्र इतना ही पता चल पाया कि इस वृक्ष के सतह के नीचे चौथी परत अमीनो फास्फामाजाइड सल्फेट जैसी कुछ रासायनिक यौगिक है, जो इसकी पत्तों के फ्लोरोप्लास्ट को नहीं नष्ट नहीं होने देते तथा इसके तने एवं जड़ ही के डी राइबो न्यूक्लिक एसिड को सदा आवर्तनी रखता है, जिससे यह वृक्ष सदा अजर अमर है। इसके प्रभाव से यदि कोई ऐसा मनुष्य जो क्षय, दमा, अन्य ऐसे ही फेफड़े से संबंधित रोग का मरीज है तथा इस वृक्ष के नीचे प्रतिदिन ढाई मुहूर्त अर्थात एक घंटे एक सौ आठ दिन बिताता है तो उसके इस रोग का समूल विनाश हो जाएगा। हेनसांग इसलिए चमत्कृत हो गया और बौद्ध होते हुए भी दिन भर कहीं घूमकर रात को इस वृक्ष के नीचे ही शयन करता था। एक ऐसा वृक्ष है जिसे प्रकाश संश्लेषण के लिए सूर्य के प्रकाश की आवश्यकता नहीं पड़ती और यह रात दिन प्राणवायु अर्थात ऑक्सीजन उत्सर्जित करता रहता है। जय जय श्री राधे।